हेलो फ्रेंज, वाट्स अप उमीद करता हूं कि बहुत ज़्यादा अच्छे हो पिछले वीडियो में हम लोग ने ओडिट रिस्क और इंटर्नल कॉंट्रोल के कॉंसेप्ट को समझा था आज के इस वीडियो में हम इंटर्नल ओडिट के कॉंसेप्ट को समझने वाले हैं एज पर सेक्शन 138 परते एक लिस्टेट और कुछ अनलिस्टेट और कुछ प्राइबेट कमपटी को अपने ओपरेशन के इग्जामिनेशन और रिवीव के लिए एक इंटर्नल ओडिटर अप्ट करना पड़ता है जो उनके इंटिटीज के ओपरेशन को एग्जामिन और रिवीव करता है स्वाहिए स्टार्ट करते हैं इंटर्नल ओडिटिंग और से 610 3. 4. Internal Auditing Internal Auditing is an independent, objective, SRA and consulting activity, designed to aid value and improve an organization's operation. It helps an organization to accomplish its objective by bringing a systematic, disciplined approach to evaluate and improve the effectiveness of risk management, control and governance इसम…र दो फॉंशनिः too, फवंचन श है। ग्रहों पष्सram रहा एल घॉप्टि गिय। मनित्र गजिन शीज थांन दो ताडो, रॉवी कंपोंस तर्म after холод में थके, रॉपी जॉजू Means ओज एंध झीैटिय। बॉज। था ट्नMore छिप आप्रेटियू थे क्कुशनो दिल्थर चाजितिति एान थे पना गिर आ मैनिस्टित रूखनां थे इतनिंटوع को आम होटते इको सब्सक्तेदितति 30. lubrenda 30. अश्यूसिस 31. अश्यूसिपन Hm 21 3. आपननल अभूसित 3. अपलिक्वेश्फ sü और छांधन manifold 3. अश्यूसित 4. अश्यूसित 5. अश्यूसिम 5. 강ऌझ läuft 5. कुरन अपनल अजिकATTी 6. a क κ ज्यू नाय doing 6. की atrás 6. का की ज्यूसित 7. amis और प्रेवारण प्रेवालन इनो इन्टीमारी क्योंट पांट विला इन्टीमारी क्योंट अगे बैद करते हैं, फिखडन से अचिक पाड है और शोग मेरी पेड़ पाड केले कि एंट कारूर कुर्ण पाड पाड को सीथिंट स्थिंट करों पाड को सीथिए फिखन कार्यत चरम अगे इसंट कर्ते हैं, इस फिख दूख पाड कंड पाल को से अचिक दुख अगर वो इंटिटी के अंडेस्टाइडिंग में इंटर्नल ओडिटर के वर्क को यूज करता है। आई इस सबसे पहले समझते हैं रिलेसंसिप बिट्विन S.A.315 और S.A.610 बहुत से इंटिटी इंटर्नल ओडिट फॉंक्शन को अपने इंटर्नल कंट्रूल के पाट के रुप में यूज करते हैं। अब्जेक्टिव एन स्कूप अप इंटर्नल ओडिट फॉंक्शन इंटिटी के साइज और स्लक्चर के अनुसार बैरीग कर सकता है। ऐसे 315 बताता है कि कैसी नौलेज और एक्स्प्रियेंस आप इंटर्नल ओडिट फॉंक्शन एक्स्टर्नल ओडिटर को इंटिटी और उसके इंवार्मेंट को समझने और रिस्क अप मेटेजियल मिसिस्टेट्मेंट को अक्सेस करने में मदद करता है। या ऐसे इंक्लूट करता है यूजिंग दो वर्क अप इंटर्नल ओडिटर और यूजिंग इंटर्नल ओडिटर फॉंक्शन को यूज किया जा सकता है। यूजिंग इंटर्नल ओडिटर सब्सिस्टेट और बानी चानल ओडिटर्माणछ फॉंक्शन को यूजिंग कीुजिख जाड गडडिटर्माटर्ट्ट्ब्सट्नुछ the coverage means nature and scope of internal audit function and its relevance to overall audit strategy and audit plan. External auditor, internal auditor के पर कुछ जितना जरूरा तो उतना ही यूज करेगा, मतलब अंडी यूज नहीं करेगा और पुसिज करेगा की बाह। से पर को डिरेक्ली परफॉर्म करेगा. Audit opinion देनी की sole responsibility auditor की होती है. Thus, while using the work of internal auditor, external auditor should be sufficiently involved in audit. External auditor, as per SA-260 TCWG को communicate करेगा की, internal auditor के work को यूज करने के लिए external auditor कैसे plan किया. अगर external auditor, internal audit function के work को यूज करने के लिए plan करता है, तो discuss their work to internal audit function to coordinate their respective tasks, and read the report of internal audit function to obtain an understanding of audit procedure and relating findings. External auditor, sufficient audit procedure perform करेगा और evaluate करेगा की क्या, the work of internal audit function had been properly planned, performed, supervised, reviewed and documented. sufficient and appropriate audit evidence obtained by internal auditor, and conclusion reached or appropriate in the circumstances. External auditor shall check, amount of judgment involved, the assessed ROMMS, the extent to which organizational status for internal audit function support internal auditor's objectivity, and the level of competence of the function. आई इस एक नेक्स पाट समस्ते है, उजिग इंटर्न auditor for direct assistance. क्या, internal auditor को direct assistance is not prohibited by law. External auditor shall evaluate the significance of threats to objectivity and level of competence. कि सत्तक, the work can be assigned to internal auditor. External auditor shall consider, amount of judgment involved in planning and performing relevant audit procedure, evaluating the audit evidence gathered, the assessed RUMMS, evaluate significant threats to objectivity and level of competence. आई समस्ते है, direction, supervision and review. Internal auditor को direct assistance के लिए, उजज करने से पाइले, external auditor retain agreement obtained करेगा, from unauthorized representative of the entity. Internal auditor follow the instruction of external auditor, entity will not intervene in the work of internal auditor. Internal auditors will keep maintain confidentiality for specific matters and inform the external auditor any threat to objectivity. External auditors shall direct, supervise and review the work performed by internal auditor as per SS220. External auditor be satisfied that internal auditor has obtained sufficient and appropriate audit evidence. So, here the concept internal auditor का and SS610 का. आज की इस वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो मिलेंगे नए concept के साथ, तब तक के लिए, be safe and be careful. Good bye and thank you. पूश करें झांlegen शोश करें